आईपियल उक्सन में उस वक्त बात इगो और आउकात पर आ गई जब सैम करण को खरीदने के लिए पंजाब किंग्स के ओनर, नैस वाडिया और मुम्मे इंडियन्स के अमबानी के बीच बिड रेस सुरू हो गई लेकिन फिर जो हुआ जानकर आप भी आश्चर चकित रहे जाएंगे जी हाँ दोस्तों, आईपियल 2023 का उक्सन यूटो पॉकेट के पैसे खत्म करने की ओप चारिकता मात रहे क्योंकि ज़्यादतर खिलाडियों को रिटेंड कर लिया गया है बहराद सैम करन एक ऐसा खिलाड़ी है जिसे हर प्रैंचाइज अपने खेमे में करना चाहेगी इसी होड में जब पंजाब किंग्स और मुंबे इंडियन आमने सामने फसे तो सैम करन माला माल हो गए इस दोरा नेस वाडिया ने अनन्त अमबानी की और कुछ इस अंदाज में देखा जिसके जवाब में अमबानी ने 18 करोड 25 लाग की बोली लगा दी लेकिन नेस वाडिया को यह अस्तित्वी की लड़ाई लगी और उन्होंने 18,50,000,000 की बोली लगा कर सैम करन को खरीद लिया अब आप बतलाईए यदि आप सैम करन की जगा होते हैं तो इस वक्त क्या कर रहे होते हैं कॉमेंट जरूर कीजेगा तैंक्स रूआचिंग